नमस्कार, स्वागता है बच्चों आपका Self-Study के चैनल में और आज के हम अपनी इस वीडियो में डिसकस करने जा रहे हैं कि भारत की जलवाईू, इससे related जो important questions है जो previous years में questions आये हूँ हैं उनके बारे में अच्छा ये जो 5th वीडियो है इससे पिछले वाली जो चार वीडियो हैं जिसके अंदर हमने भारत के बहुत सारी चीजों से related questions की हैं जैसे हमने भारत की location, भारत की राजय, भारत की मृता इन सब चीजों को हमने previous years में जो questions आये हैं उनको हम देख चुके हैं अब ये वीडियो, जो चारो वीडियो हैं वो आप लोग एक playlist बनी हुई है जो ग्रोफी questions करके आप वहाँ पर देख सकते हैं साथ इसाथ इन चारो वीडियो की भी और 5th वीडियो की भी इन 5 वीडियो की जो PDF है वो आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं description box में एक telegram का link दिया मिलेगा वहाँ पर जाकर आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं पांचोई वीडियो की आपको PDF मिल जाएगी तो चलिए शुरू करते हैं अपनी आज की इस वीडियो को पहला question है कि भारत के भूग भाग के कितने percent भाग पर वर्ष में 75 cm से कम वर्षा होती है मतलब ये अपना पूरा भारत है ये अपना पूरा भारत है पूरे भारत में कितने percent हिसे के उपर 75 cm से भी कम बारिश होती है अच्छा आपके सामने यहाँ पर मैंने लेकर भी आया हूँ यहाँ पर आप देखेंगे तो under 20 cm, यानि 20 cm से भी कम, 20 से 40 cm के बीच में, 40 से 50 cm के बीच में यहाँ पर होती है अब यह पूछा गए कि 75 cm से भी कम वर्षा वाले से कितना परतिशत हिस्सा है भारत का, तो भारत का है 35% अब यहाँ पर हो गया, पहला ए इसका आंसर, आपको पता है कि भारत में जो मानसून की वर्षा अभी कभी कम हो जाती है, कभी ज़्यादा हो जाती है obviously हमें इस चीज़ का तो सामना करना पड़ता है, और कभी-कभी जब ज़्यादा बारिश हो जाती है, तो निचले जो शेत्र होते हैं अपने जो ये निचले जो शेत्र होते हैं अपने, इसके अंदर पानी भर जाता है और जो उपर वाला हिस्सा होता है अपना, वहां से मिट्टी कटने का एक खत्रा बना रहता है तो ये चीज़ें हमने फेस करनी पड़ती हैं और मानसुन की इतनी एनिच्जितता है, कोई definite नहीं है कि इस तारीक को इतने बज़े आ जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है कभी लेट, कभी जल्दी, या फिर कभी जादा, कभी कम, इसके कारण क्या होता है कि पांस साल में कम से कम एक बार तो हमें सामना करना पड़ता है सूखेगा क्लिर यहां पर, तो फर्स्ट का आंसर हो जाएगा आपकी सामने, ए थर्टी फाइफ परसंट अब आगे चलते हैं, सैकंड कोशन नहीं पूछा है कि भारत का सूखा, भारत का सबसे सूखा भाग है कौन सा है भई, पश्चमी राजस्थान है, गुजरात है, जमु कश्मीर है, मद्या परदेश है, कौन सा है तो मुझे नहीं लगता कि बच्चा इसमें कन्फ्यूज होगा, कि सर, ए इसका आंसर होगा अब ए आंसर कैसे होगा, क्योंकि आपको पता है कि अरावली की पहड़िया है, अरावली की पहड़िया है यहां पर, जब मानसून यहां से उठता है, यहां से जब अरेबियन सी से जब मानसून उठता है तो जब मांसुन उड़ता है तो इसके तो पैरलल चला जाता है और साथ ही साथ यहां से जब मांसुन आ रहा होता है तो यह यहां तक पहुंचता है मतलब कि यहां पर अरावली की पाड़ी है जिसकारण यह इसके पश्चिम भाग में नहीं पहुंच जाता है अब समझो जरा पश्चिम भाग का मतलब क्या है यह उपर नोर्थ होता है नीचे साउथ होता है इधर वैस्ट होता है इधर इस्ट होता है तो यह जो वाला पश्चिमी हिस्स है ना राजस्तान का पश्चिमी हिस्स है यही सूखा है पूरा राजस्तान सूखा नहीं है राज सुनी है वारत की जल वायू का है मान सुनी है यहां पर रीतू परिवर्तन के कारण वायू की दिशाओं में भी परिवर्तन होते हैं अभी हम इसको भी डिसकस करेंगे अगर आपने देख रहे हैं तो कि आप देखें SSC CHSL 2014 के अंदर ये कोशन आया था SSC FCI के अंदर ये 2012 के अ कोशन आये हुए हैं हम उनी को डिसकस कर रहे हैं क्योंकि जादा तर चांसिस होते हैं as it is को चका जाए वहां पर तो हमने पिछली वीडियो के अंदर भी देखा है कितनी बार कोशन को same same to same चक लिया गया अभी आप यहां पर इस वीडियो के अंदर भी चीजों को अब आये जरें फूर्थ कोशन है कि भारत की जलवायू का नेमल लिकित में से किसका प्रभाव नहीं पड़ता है आपके सामने चार ओप्शन है कि क्या भारत की जलवायू के उपर मानसुन का प्रभाव नहीं पड़ता है अभी पिछला कोशन ही तो किया है कि भारत की भावड़ता है, भुमध्य रेखा के नजदीक होने का, अब इसको समझाता हूँ, इसका क्या मतलब होता है, भुमध्य रेखा के, सनिध्य, सनिध्य, सनिध्य का मतलब यहां पर हो गया, कि नजदीक, अब यह देखिए, यह ग्लोब है, ग्लोब में एक तो यह होती है, भुम का यहां से इसके गुजरती है तो यहां से Tropic of Cancer गुजर रही होती है तो भारत के तो साथ इसाथ अभी देखो यह होगी equator यह होगी equator equator के जो उपर वाला देखी globe को दो हिस्सों में बाड़ देती है equator उपरी वाले हिस्ते को बोलते है northern hemisphere नीचले वाले इससे को बोलते है southern hemisphere इस चीज को ध्यान रखना यानि उत्री गुलार्द और दक्षनी गुलार्द हमारा जो भारत है वो कौन से गुलार्द में आता है उत्री गुलार्द में आता है तो यहां से कौन सी रेका भारत में से होकर गुजर रही है करक रेका यानि ट्रोपिक ओफ कैंसर जो है भारत में से होकर गुजरती है इस चीज का ध्यान रखना अब ट्रोपिक ओफ कैंसर भारत में से होकर गुजर रही है और आपको पते है कि यहां पर हिंद महा सागर है भारत की यहां पर यहां इंडिय नोशन तो इंडिय नोशन है और ओविसली यहां पर इंडिय नोशन का तो परभाव पड़े पड़ेगा भारत के जलवायू के उपर साथ इसाथ भूमत्य रेखा रही और भूमत्य रेखा र नहीं पढ़ता है किस के उपर किन की चीज़ों का परभाव पढ़ता है उमीद करता हूं कि आप लोगों को इस चीज़ें समझ में आ गई होगी अच्छा फिफ्थ कोशन पर आते हैं फिफ्थ कोशन है कि गरम शुष्क मौसम के दोरान भारतिया उप महादवी पर निमलिकित अब ये जो है अपने पास क्या हो गया ग्लोब हो गया अच्छा ग्लोब पर नहीं यहां पर ही समझा देते हैं आपको यहां पर ही समझा देते हैं एक सिंपल सा फंड है अभी आपने कभी सोचा होगा कि सूरज की जो किरने पढ़ती है एक तो पानी के उपर पढ़ रही है और एक land के उपर पढ़ रही है तो गरम सबसे पहले क्या होगी तो गरम सबसे पहले क्या होगा पानी गरम होगा या जो land है वो सबसे पहले गरम होगा obviously इसमें जो है land सबसे यानि जो जमीन है वो सबसे पहले गरम होगी तो पानी गरम नहीं हो पाता इतने as compared to जितना जल्दी जमीन गरम हो जाती है अगर जमीन गरम हो जाती है तो हवाएं उपर की तरफ उटने लग जाती है जब जमीन गरम होती है तो समझो, इस concept को समझने है आप लोगों को काफी जादा important है अगर temperature बढ़ेगा तो pressure घटेगा अगर temperature बढ़ेगा तो pressure घटेगा तो यहाँ पर temperature बढ़ा इस side temperature बढ़ा तो temperature बढ़ने से क्या होता है यहाँ पर pressure कम होने लग जाता है pressure कम होने का क्या मतलब है यहाँ से जो हवाएं जो है वो उपर की तरफ उठने लग जाती है pressure कम होगा तो हवाएं जो उपर की तरफ उठने लगेंगी उपर की तरफ उठने लगेंगी यहाँ पर निम्दाब का छेतर बन जाएगा निम्दाब का छेतर मतलब यहाँ पर हवाओं की कमी हो जाएगी अब यहाँ पर जब हवाओं की कमी हो जाती है तो इस चीज को balance करने के लिए कहीं और से हवाई आ रही होती है वो actual में आ रही होती है समुंदर की तरफ से तो ये वाला concept काफी जादा important है climate के अलग से जब ये concept लेंगे तो वहाँ समझाओंगा तो इस चीज को समझ रहे हो कि temperature बढ़ने से pressure घटेगा pressure घटने से हवाई उपर की तरफ उटेंगी हवाई उपर की तरफ उटने से वहाँ पर निमदाब का शित्र बनेगा clear अब पूछा ये गया है कि गरम और शुष्क मोसम के दुरान भारतिया महादिव पर निमलगित में से कि शित्र में निमदाब का शित्र रहता है अब आपको समझ में आगा है निमदाब का शित्र होता कि तो वो होता है अपने पश्चिम उत्र भारत में तो यहनि इस साइड में पाकिस्तान और ये वाला जो हमारा पश्चिम उत्र भारत होता है यहाँ पर निमदाब का शित्र बनता है अब आपको बता है कि 21 मार्च के बाद सूरे का जाए उत्तरायन यानि अपनी तरफ भारत की तरफ बढ़ने की स्टार्ट हो जाता है जून के आदे आदे जून के मध्य में आते आते भारत में बहुत ज़्यादा गर्मी बढ़ती है अब देखो गर्मी बढ़ जाती है ना भारत के अंदर इस concept को समझ लो कि भारत के अंदर जब गर्मी बढ़ रही है या फिर कहें कि इस side अपने ट्रोपिक ऑफ कैंसर के तरफ ये सूरज की तरफ आगमन होता है तो यहाँ पर गर्मी बढ़ने लग जाती है धर्ती गर्म होती है तो हवाई उपर उठती है हवाई उपर उठने के कारण यहाँ पर जो है निम्दाब का छेतर बनने से जो यहाँ पर जो समुंदर में जो हवाई थी वो भारत की तरफ चलनी स्टार्ट हो जाती है भारत की रफ चलनी स्टार्ट हो जाती है देखे जो हवा है वो उच दाब से निमदाब की तरफ जाती है हवा जो है वो high pressure से low pressure की तरफ जाती है तो यहाँ पर था इतना as compared to देखे, यहाँ पर भी low pressure था है क्योंकि सूरज की किरने तो यहाँ पर भी पढ़ रही है लेकिन जमीन जादा जल्दी गरम होती है तो इसलिए यहाँ पर जादा निमदाब का शेतर है तो यह जो हवाइं जो हैं वो इस तरफ समुंदर से धर्ती की तरफ चलनी स्टार्ट हो जाती है और धर्ती की तरफ चलनी स्टार्ट हो जाती है तो आप देखेंगे तो यहां पर पानी है पानी जब गरम होता है तो इसमें जल वाश भी यानि वोटर वेपर होती है तो वोटर वेपर उपर उठ रही होती है वोटर वेपर जब उपर उठ जाती है तो यहाँ पर निम्दाब के छेतर की तरफ यह इधर बढ़ने लग जाती है इधर बढ़ने के कारण यहाँ पर धर्ती पर पहुंचने के बाद यह बारिश करनी स्टार्ट कर देती है तो यही reason होता है कि जब मानसून जो है वो यहाँ पर एक जून से हमारे देश में आगमन हो जाता है तो यहाँ पर date भी लिखी गई है उमीद है कि आप लोगों को एक concept समझ में आ रहा होगा बहुत सारी चीज़े हैं काफी जादे चीज़ें को हम cover करने वाले हैं यहाँ पर अच्छा पूछा गया है कि दक्षिन पूर वेपारिक हवाएं बारिश के मौसम में भारती उपमादिव के किसके कारण आकरशित होती है बहुत के कारण आकरशित होती है उत्तर पश्चिम भारत में कम वायुदाब होने के कारण तो A इसका answer हो जाएगा यहाँ पर यह 5th हो गया अपने पास 5th का क्या answer हो गया C हो गया यह 6th हो गया 6th का क्या answer हो गया A हो गया और दोनों ही question एक दूसरे से related हो गया अब 7th question की तरफ चलते हैं 7th question में पुछा गया है कि October और November के महीने में भारी वर्षा होती है आपको बदा है कि जो winter यानि सर्दियों का जो मोसम होता है उसमें भी बारिश हो रही होती है तो उसमें बारिश एक तो यहां पर western disturbance के कारण हमारे देश में बारिश होती है western disturbance कभी समझाएंगे आप लोगों को एक और चीज होती है देखो October और November के महीने में भारी वर्षा अब यहां पर पुछा कि गारो खासी जेनतिया यहां पर जादा होती है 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 मालवा के पठार यहां पर जादा होती है तो answer है यहां पर कोरोमंडल तठ पर होती है reason क्या होती है देखिए आपको बताए October और November के महीने में dry हवा ही चलती है कि सूखी हवा चल रही होती है क्यों कि जो वहां पर ठंड होती है अब यह उपर से हवा यानि इस तरफ की तरफ आ रही होती है अब इस तरफ की तरफ क्यों आ रही होती है अभी समझो जरा यहां पर जो है लैंड टू लैंड जब हवा चलती है लैंड टू लैंड हवा चलती तो यहां पर कहीं पर भी पानी ने, यानी, water vapor यहांसे इसने कभी उठाया ही नहीं, तो water vapor जब उठाया है नहीं तो यहां पर वालें तो यह वाला जो area होता है ना यह बारिश इतनी ले नहीं पाता क्यूंकि यहां पर है अपने पास पॉच्चमी घाट, पॉच्चमी घाट पर यहां पर है पहाड़ी यह उची उची है तो इसलिए बारिष हो जाती है यहाँ पर और इस साइड जो है वो सुखा पड़ जाता है तो यहाँ पर मांसुन की शुरुआत में तो तमिलाड़ों में बारिष होती है लेकिन जब मांसुन लोट रहा होता है तो तमिलाड़ों में बारिष होत इसका ध्यान रखने है अच्छा उत्तर पूर्वी मांसुन में किस परदेश में अब उत्तर पूर्वी का मतलब समझो ज़रा किया है यह होता है नोर्थ यह होता है वेस्ट यह होता है साउथ और यह होता है इस वाले एरिया से जब हवा आरी होती है अभी मैंने आप लोगों नहीं यहां पर बारिश होगी तमिलाडू के तट पर त्यान रगना तो यहां पर आंसर आजएगा आपकी सामने clear अब आते हैं अपना नाइन्थ कोशन पर नाइन्थ कोशन में कहा गया है कि आपकी सामने सदाहरित इतका मिलान करना है तो यह आपके सामने आंसर मैंने रख दिये हैं यह चीज़ें आप लोगों को एक तरीके से कह सकते हैं कि फिंगर टिप्स पे होनी चाहिए चीज़ों को यह आया हुआ है SSC CGL 2012 के अंदर यह कोशन आया है अब आगे चलते हैं आगे पूछा गया है कि 10th कोशन में वाईयू मंडल में प्राए गर्मी कहां से होती है कभी आपने सोचा है कि हमारे जो धर्ती में जो होता है अरे यह किया है एक बिनिट इनिट इसमों मैं एक globe बनाता हूं ठीक है आपने कभी सोचा है कि हमारे धर्ती है इसमें गर्मी का मेरे कारन क्या है कर्मी का मेरे कारन यहाँ पर क्या है भ slic सूरज है सूरज की किनने हैं ईसके कारण होता है एक तो यह globe नहीं बन रहा है एक दूम सही से उमीद करता हूँ कि अब इस बार मैंने सही बनाया हो अच्छा यहां पर आप सोचिए यह जो अपनी धर्ती है अब यह जो धर्ती है यहां पर जो है धर्ती में एंटर की एंटर करने के बाद कि धर्ती गरम हो जाती है नहीं जो धर्ती में यहां पर एरिया है और जो यह मीन है अब जो वह वाप पर जराए पढ़ जो पता है आपको पता है यहां पर आपने ग्लोबल वॉर्मिंग सुना हो घर कर दो पा विखाओ तो कार्बन डाय एकषाइट कि उलफिसली जुरूरत होती है लेकिन एक लिमिट मेरत होती जुरूरत होती है तो इसको सोक लेता है उसको बाहर नहीं जाने देता कुछ एनर्जी बाहर चले जाती है लेकिन कुछ एनर्जी को अपने अंदर रख लेता है जिससे जो है जो वातावरन जो है धर्ती का वो गरम हो जाता है तो इसको क्या करते हैं कि धर्ती को एक तरिके कहते हैं कि यह जो कंबल कहा जाता है कि धर्ती को गरम रख लेता है ना जादा ठंडा होने जाता है ना जादा गरम होने जाता है तो बहुत जादा इंपोर्टन होती है अब क्या होता है कि गर्मी किसके कारण बड़ी एक्षिल में गर्मी बड़ी इस terrestrial rays के कार्ण पर यहां से जब अगर किरन उपर उठेंगी अगर इसको बाहर नहीं निकलने दिया गया न अगर यहां पर carbon dioxide जादा हुई carbon dioxide क्या हुई जादा हुई एक मिनट यहां carbon dioxide जादा होगी इन किरनों को उपर नहीं जाने दिया तो यह बहुत जादा भबकने मतलब कि एक तरीके से धदकने लग जाती है इतनी जादा गर्म हो जाती है तब ही तो कहते हैं कि global warming हो रही है जिससे glacier पिगल रहे हैं तो global warming कम करो temperature बढ़ने मत दो तो यहां पर यही कांड है कि karbon dioxide को कम करने का उसको खतम करने का काम किया जाए रहा है तो भारत मतलब कि यहां पर वाई candle में प्राय कर्मी कहां से आती है तो सूर्ने विकिर्ण के द्वारा आती है समझो जब अब यहां पर पिरत्वी द्वारा प्रवेशी किस वे में जाती है वो धीर्ग तरंगों के रूप में जाती है तो कोशन यह भी पूछ लिया जाता है एक लगू तरंगों के रूप में होता है जहां पृत्वी स्वेम गरम होने के बाद जब पृत्वी गरम हो जाती है कि बाद विकिरिन एक पिंड बन जाता है और वायू मंडल में धिर्ग तरंगों के रूप में उर्जा को विकिरिन यानि निकालने ले जाती है यही उर्जा वायू मंडल के नीचे से गरम होती है यही जो उर्जा होती है वायू मंडल को नीचे से गरम करती है और इस प्रक्रिया को पार्थी विकिरिन कहा जाता है काफी इंपोर्टन्ट है दिर्ग तंग विकिरिन वायमंडल गैंस मुखेता कार्बन डायकसाइड अन्य ग्रीन हाउस गैंस द्वारा शोशित कर ली जाती जो यहाँ पर गैंस होती है इनको पकड़ लेती है अब यहाँ पर क्या होता है कि एक लिमिट के अकोडिंग पकड़ा है तो ठीक है भाई इसको गरम होने दो अगर इनोंने सारी ही पकड़ ली कुछ भी बाहर नहीं जाने दिया मतलब बानो कि सूरज ने 100% एनरजी बेजी 100% इसने सोक ली धरती ने अब तो यह धरती बहुत गरम हो जाएगी अगर इसने सारी अरजी जो है वापस नहीं बेजी तो अब यहाँ पर एनरजी जो वापस बेजते हैं तो अगर यहाँ जो यह वायू मंडल इसने सारी अनरजी अगर सोक ली तो ये तो धर्तिव और गरम हो जाएगी भाईया तब ये क्या होता है कि थोड़ी बहुत एनर्जी बाहर चली जाती थोड़ी बहुत अपने पास रखते हैं बाकी एनर्जी को बाहर बेज दिया जाता है तो ये कहते हैं कि कारबन डाइक्सड अर्ने ग्रीन हाउस गैंस है उनके द्वारा अशोशित कर ले जाती है इस परकार वाईयू मंडल पार्थिव विकीर्ण द्वारा एपरतेक्स रूप से गरम होता है नहीं कि सीधे सुरेत आप से तो काफी जादे इंपोर्टन है ये अब आते हैं 11th कोशन पे चन्नाई को दक्षण पश्चिम मांसुन के से अन्य स्थानों के पेक्षा कम वर्षा मिलती है अभी देखे अब मैंने आप लोगों को थोड़े देर पहले कराया था न कि ये जो तमिलाडू वाला शेत्र हो गया ये जो चन्नाई वाला शेत्र हो गया यहां पर आपको पता है यहां पर पढ़ता है पश्चिम घाट यहां पर पढ़ता है पश्चिम घाट पश्चिम घाट के कारण क्या होता है जब मांसुन यहां से उठता है मांसुन यहां से उठता है तो यह जो पाड़िया है यहां पर ही बारिश हो जाती है इस side जो है वो विष्टी छेत्र कहलाते है तो विष्टी छेत्र कहलाने के कारण जो है जो तमीलाडू हो गया, जो चन्ने का शेत्र हो गया यहाँ पर बारिश हो नहीं पाती तो यहाँ पर reason क्या है? इसका सारे ही reason है मांसुल जो है वो कॉरोमंडल तटके यहाँ पर एक तो parallel चल पड़ता है एक तो यह चन्ने इतना ज़ादा गरम हो जाता है कि वो condensation हो नहीं पाती वहाँ पर वे अब तट पावने होती है तो सारा ही reason यहाँ पर हो जाता है और वृष्टी छेतर बनता है 12th question है कि दक्षन पश्री मानसुन की अवदी के दुरान तमिलाडू सूखा रहता है अभी थोड़ी देर पहले हम ने किया है क्यों रहता है यह वृष्टी छाया चेतर होता है वृष्टी छाया चेतर मतलब कि जहां बारिश ना पोचे उसे वृष्टी छाया चेतर कहते है तो CPO 2012 के अंदर ये question आया हुआ है clear ये चीज़े मैंने आप लोगों को करवा दी है शुष्क रहने का कारण है कि वृष्टी छाया चेतर में स्थीत होना है इसका दूसरा कारण है कि तमिलाडू तटका बंगाल के खाड़ी के मांसून पावनों का पैरलल चलती है उसके यहां तो इसका अंसर हो जएगा अपने सामने ए 13th question है कि गौहाटी से चंडिगड तक मांसून वर्षा की परवर्थी क्या रहती है भई गौहाटी से मांसून चलता है यहां से मांसून जब चलता है तो चंडिगड तक जो जिस तरीके से चल रहता है उसमें क्या होता है बढ़ रहा होता है कि मांसून यहां पर इसने बारिस यहां पर कम कराई तो यहां पर और ज़्यादा कराईगा या फिर यहां ज़्यादा कराई इसने यहां कम कराएगा, obviously, सबसे पहले तो यहां सबसे ज़्यादा होगी, यहां धीरे-धीरे कम होती चलेगी, कम होती चलेगी, तो चंडी-गड़, गुहाटी से लेकि चंडी-गड़ तक जो मानसूनी वर्षा होती है, उसकी परवर्ती क्या रहती है, हार्ष्मान यानि की घटी रहती है, तो इसका आंसर हो जाएगा C 14th question पुझा गया है कि निमल लिकित में से कौन सा भारत का सबसे अधिक आद्र स्थान है, तो है मासीन राम या माउसीन राम, मेगाले हम पढ़ता है यह सबसे ज़्यादा वर्षा वाला शेतर होती है क्योंकि आपको बता है कि यहाँ पर गारोखासी जेंतिया है, वो पाड़ी होती है तो इस तरीके सा, एक कुंपी नुमा एक स्रंचना मरा जती है कि यहाँ पर मानसुन है यहाँ के फस जाता है, पाड़ी तहाएं पचास सेंटीमेटर से भी कम वर्षा वाले शेत्र हो गया, कश्मीर राजस्तान हो गया, कच्छ और सोराश्टर तर्ट हो गया, तमिलाडू का रॉयल सीमा शेत्र हो गया, अब अब को पता है कि 2019-2019 में क्या किया गया, जो में कश्मीर है उसको दो हिस्तों में डिवाइड कर युनिन्टरिरी बना दिया गया था, जम्मू कश्मीर को एक युनिन्टरिरी बनाया गया, जिसको में उसको विधान सबा दी गई, लेकिन जो लद्दा के एक दूसरी टैरिटरी बनाया गया था, उसमें विधान सबा नहीं है, तो इस चीज का ध्यान रखना, 16th question है कि भा तो देश में जो खाद्य फसलों में चावल जान आपको पता है नंबर वन पे हैं भारत में धान के परदे सो सेंटिमेंटर से अधिक वर्सावाले शेत्रों में स्थीत हैं अभी आपको पता ही है कि जो यहां पर हरियाना पंजाब यहां पर इस सेत्र में भी यहां पर भी क्य आ रहा होता है भया अब वह से इंतर करेंगे न हम ड्रेनिस सिस्टम करेंगे तो आपको समझेगे तो उपर से पानी आ रहा होता है जिसके कार्ण यहां पर भी पानी के अधिकता रहती है तो जमीन से पानी निकालते हैं नहरों का पानी होता है तो यहां पर भी धान की खेती ह पूछ ने लग गई है, क्लियर अब वन लाइनर कर लेते हैं हमने कोशन से हैं, जो प्रिवियस एर्स में आये हुए थे, उनको कम्प्लीट कर लिया और ये वन लाइनर भी, कोशन जो वन लाइनर है, वो भी आये हुए हैं, ऐसा नहीं है कि बेवज़े इनको चका गए फर्स्ट जो है, कि भारत में दक्षण पश्चिम मानसुन का मोसम की अवदी क्या होती है, जून से लेकर सितंबर तक ये कोशन पूछा गया है मानसुन शब्द का तातपर है कि हवाओं के रुक का बदलाव है इंपोर्टन है, डैश मानसुन हिंद मासागर से काफी जलवाश पर लेकर आता है, कौन सा है दक्षण पश्चिम, जो हमने देखा है न भारत में गरम मोसम की अवदी क्या है, मार्ट से माई तक भारत में ठंड के मोसम में अवदी क्या है, दिसंबर से फरवरी तक भारत की जलवाईव को मुखे तोर पर किस परकार का कहा गया है, मानसून कहा गया है भारत में मानसून के लोटने का समय कि अवदी क्या होती, अक्टूबर से नॉवंबर है हमने विद मैप इस चीज को देखा है, और कहां पर राज्य में सारवदिक वर्षा होती है, तो मेगाले में मासिन रा में इस चीज को हमने भी देखा है, क्यों होती है क्योंकि यहां पर गारोखासी जेंतियां होती है उस पाड़ी में आकर मानसून फज जाता और भाही पर बारिश करवा देता है बारित के उत्तर पष्च्मी भाग में, शीत कालिन में किस कारण से वर्षा होती है इस चीज को ध्यान करना पष्च्मी विख्षा होती है इस चीज को भी हम डिस्कस करेंगे अलग से टॉपिक में क्योंकि यहां पर वीडियो और जादा लेंधी हो जाएगी अगर मैं इस चीज़ों को डिसकस करने हैं मैटा तो अज़ा पूछा गया है कि दक्षिन पश्चिम मानसून से भारत के पूर्वी तट की अपेक्षा पश्चमी तट पर जादा वर्षा क्यों होती है क्योंकि पश्चमी घाट पर हवाओं को रोकती है जिससे बारिष होती है पश्चमी घाट में जो पाड़िया है वो हवाओं को रोक लेती है वहाँ पर जो बारिष होने लग जाती है और जिसके पूर्वी घाट जो है वो सूखा रह जाता है तबी तो काना तमिलाडू में बारिष कम होती है अब पुछा गए कि पश्चमी विक्षोब यानि वेस्टर्ण डिस्टर्बेंस नौर्वेस्टर, लू, मैंगो, शौवर में से कौन सी हवाएं भुमध्य सागर से भारत की उतर पश्चमी बाकियों चलती है वो है पश्चमी यहनि विक्षोब यहनि Western disturbance पंजाब पश्चिम बेंगाल केरल गुजरात में से किस राज्या में Western disturbance के कारण वर्षा होती है तब पंजाब में होती है पंजाब हर्याना यह उसी एरिया में आ रहे होते हैं पश्चिम तथा पूर्वी घाटों में प्रयाप्त वर्षा होती है जबकि दक्कन के पठार में बहुत कम वर्षा होती है इसका कारण के है क्योंकि एक वरिष्टी चाया से तरह है अभी बताया है ना क्योंकि यहां पर बारिष नहीं हो पाती इंडियन क्लाइमेट से रिलेटिड महतरपूर्ण कोशिन जो आपके प्रिवेस एर में प्रिवेस एर से एक्जाम में आये हुए है और इस वीडियो की जो पीडियाफ है वो आप लोगों को टेलिग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा तो आप जाकर डिस्क्रिप्शन बोक्स में है तो आप जाकर वहाँ से इसकी वीडियो डाउनलोड कर सकते हैं साथ ही साथ वीडियो पसंद आइए तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें चैनल को वीडियो को लाइक करना होता है, channel को like नहीं करना होता है, लाइक करना है तो subscribe करें, अब ज्यादा इपसन आ है तो share कर दीजिए, वीडियो को भी ऐस वेर as channel groupby, तो बस हाज क्लिए इतने इतना है था, रिए नेक्स दूडियो में, thank you